Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको 46 साइज की Katori Blouse की कटिंग शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे कपड़े को डबल फोल्ड कर ली हुई है और मेजरमेंट आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे फ्रेंड्स, यही मेजरमेंट मैंने लिया हुआ है। सबसे पहले हमें बैक पार्ट की लेंथ लेनी है, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसकी लेंथ कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे 15 इंच रखा हुआ है। शोल्डर है 5.5 इंच, तो 5.5 इंच पे एक मार्क करेंगे और इस तरह से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद आपको लेना है आर्म होल, तो आर्म होल यहाँ से मैंने 6 इंच लिया हुआ है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से 6 इंच पे एक मार्क कर देंगे और इस तरह से हमें 1.5 इंच की गोलाई देनी है इसकी। और अब हम लेंगे चेस्ट का 1/4, तो मैंने यहाँ से 11.5 इंच पे एक मार्क कर लिया हुआ है। और इसके बाद हमें 1.5 से 2 इंच की एक्स्ट्रा मार्जिन रखनी है। और कमर है यहाँ पे, ये देखिए 10 inch plus 1 inch back side की टक्स के लिए और 2 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन। मार्जिन वाले लाइन को हम इस तरह से आपस में जॉइंट कर देंगे। इसके बाद अब हम नेक विड्थ लेंगे, तो नेक विड्थ है 2.5 इंच और नेक का लेंथ आप अपने अकॉर्डिंग रखें। तो मैंने यहाँ से नेक का लेंथ 9 इंच रखा हुआ है। और इस तरह से एक बॉक्स बना लेना है हमें और कोई सा भी नेक का शेप ड्रॉ कर सकते हैं आप। यहाँ पे मैंने यहाँ पे राउंड शेप ड्रॉ किया हुआ है। और अब हम लेंगे बैक पार्ट की टक्स के लिए, तो टक्स हम यहाँ से 5 इंच पे देंगे फ्रेंड्स और ऊपर की तरफ से भी 5 इंच लेंगे और दोनों साइड से हाफ हाफ इंच हम टक्स देंगे। टोटल टक्स हमारा 1 इंच का हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं बैक पार्ट की मार्किंग हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो जहाँ पे मैंने मार्किंग किया हुआ है सेम उसी जगह पे हमें कट लगाना है और इस तरह से बिल्कुल अच्छे से आपको लगा लेना है कट। और ये जो बैक पार्ट है इसे रखते हुए हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे, तो नेक की कटिंग हम बाद में करेंगे। फ्रंट पार्ट की कटिंग करने के लिए बैक पार्ट को रखेंगे, अच्छे से कपड़े को बिछा लेंगे और साइड से हम हाफ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे।
ये देखिए हाफ इंच हमें साइड से एक्स्ट्रा रखना है हाई हुक की पट्टी के लिए। हाई हुक की पट्टी जब लगाएंगे तो स्टिचिंग के टाइम हाफ इंच हमारा दब जाएगा। तो अगर आप फ्रंट ओपन रखते हैं तो हाफ इंच एक्स्ट्रा रखना है, बैक ओपन रखते हैं तो बैक पार्ट में हाफ इंच एक्स्ट्रा रखना है। अब हम नीचे की तरफ वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे जो कि फोल्डिंग में चला जाएगा। तो ये देखिए वन इंच हमने एक्स्ट्रा ले लिया हुआ है और नेक के पास जैसा है वैसे ही ड्रॉ कर लेंगे। और यहाँ पे सबसे पहले हम नेक की लेंथ लेंगे। तो नेक का लेंथ हमने सिक्स इंच लिया हुआ है और इस तरह से बॉक्स बनाते हुए नेक का शेप ड्रॉ करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने यहाँ पे इसका शेप दे दिया हुआ है। अब हमें फ्रंट आर्म होल का शेप देना है तो हाफ इंच का इस तरह से शोल्डर को डाउन करना है, सॉरी आर्म होल को डाउन करना है यहाँ पे हमें। और अब हम लेंगे पट्टी के लिए तो थ्री इंच लेंगे इस साइड और इस साइड हम टू पॉइंट फाइव इंच लेंगे और दोनों निशान को आपस में जॉइंट कर देंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे दोनों लाइन को आपस में जॉइंट कर दिया हुआ है। इसके बाद अब हम कटोरी के लिए मार्क करेंगे। तो कटोरी हमने यहाँ से सेवन इंच पे लिया हुआ है और नेक के पास से वन इंच लेंगे और आर्महोल की तरफ से टू पॉइंट फाइव इंच लेंगे। इसके बाद हम इसे गोलाई के साथ मिला देंगे। तो आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे जिस तरह से मिला रही हूँ सेम उसी तरह से आपको भी कटोरी की गोलाई दे देनी है, बिल्कुल हल्के हाथों से। और इसके बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस आसान तरीके से आप भी Katori Blouse की कटिंग कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने इसकी कटिंग कर ली हुई है और ये जो कटोरी है ये वेस्टेज है, इसके जगह पर हम बड़ी कटोरी रेडी करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे बचा हुआ फैब्रिक ले लिया हुआ है और कटोरी को हम फैब्रिक के ऊपर अच्छे से जमा लेंगे और जैसा है वैसा ही सबसे पहले हम मार्क कर लेंगे। कटोरी के चारों तरफ हम मार्क कर लेंगे, उसके बाद ही हम कटोरी को बढ़ाएंगे। तो इस तरह से हम चारों तरफ से जैसा है वैसा ही मार्क कर लेना है और इसे साइड में रख देना है। अब हमें ध्यान देने वाली बात यह है कि दोनों तरफ से हमें कितना बढ़ाना है। तो ये देखिए इस साइड हमें डेढ़ इंच बढ़ाना है और इस साइड भी हमें डेढ़ इंच बढ़ाना है। नीचे की तरफ से भी हमें डेढ़ इंच लेना है और तीनों को आपस में जॉइंट कर देना है इस तरह से। ये देखिए इस तरह से हम जॉइंट कर देंगे। इस साइड से हमें बिल्कुल नहीं बढ़ाना, बस दोनों निशान को आपस में मिलाते हुए लाइन ड्रॉ कर देनी है। और यहाँ से हमें सिलाई मार्जिन का लेना है, जितना आप सिलाई मार्जिन रखते हैं उतना, और नीचे की तरफ इसे हम मिला देंगे गोलाई देते हुए। अब हम सेंटर से थ्री इंच ऊपर लेंगे और जितना दोनों तरफ बढ़ाए हैं उतना हम यहाँ पे टक्स देंगे। तो डेढ़ इंच का हमें यहाँ पे टक्स देना है। और ये कटोरी बड़ी हो चुकी है। तो इस आसान तरीके से आप भी Katori Blouse की कटिंग कर सकते हैं। और कहीं कोई कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो ये देखिए कटोरी हमारी रेडी हो गई है। ये बिल्कुल ही परफेक्ट बनती है। तो आप एक बार जरूर ट्राई करें इस तरीके को। और इस तरह से यहाँ पे हम स्टिचिंग लगाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you friends.